हलो दोस्तो स्वागत है आपका सरोधया साइंस एंड टेक्नो में तो आज हम समझने वाले हैं कि क्या प्रित्वी अर्थ एक मैगनेट है चुम्बक है अब क्यों ऐसा हमको पढ़ेने की जोरत पढ़ रही है तो मैं आपको एक मैगनेट दिखाता हूं यह मैगनेट है जिसको मैंने मुक्त रूप से लटकाया है फ्रिली सस्पेंड किया है अगर मैं इसको छोड़ दूँ तो यह लगभग लगभग माले जाई इस जगह पर इस्टेबल करके देखता हूं तो इस जगह पर इस्टेबल हो जाएगा इधर नॉर्थ लिखा इधर सा पर आजाएगा इधर मैं इसको घुमा दूं तो फिर से अपने पुराने वस्था में आ जाएगा तो इस मैगनेट को ठेक है इस छण चुम्बक को मैगनेट को ऐसा करवाया किसने ठेक है तो किसी भी मैगनेट को कोई दूसरा मैगनेट होता है जो प्रभावीत कर सकता है ए दूसरा कुमबक कौन है यह हमारी पृत्वी है जो एक बड़े से चुमबक की भाती कारे करता है तो पृत्वी में चुमबकत्तु आया कैसे उसको जानने से पहले हम जो वैद्धुद धारा है इलेक्ट्रिक करेंट है उसके मैगनेटिक इफेक्ट चुमबकी प्रभाव के ब बता दिया था कि अगर कोई कंड़क्टर है चालक है जिसमें करेंट फ्लो हो रहा है तो उसके चारो तरप मैगनेटिक फिल्ड जनरेट हो जाते है चुमबकी छेतर जनरेट हो जाता है और वही से हमने राइट हैं थम रूल पढ़ा था इस रूल ने कि माल ले जाए करेंट जो है इस डिरेक्शन में जा रहा है तो अपने राइट हैंड से इसको इस तरीके से पकड़ो कि थम्ब जो है अंगुठा जो है करेंट का डिरेक्शन दिखाए तो आपका जो कर्ड पाम है मुड़ी हुई है वह चुमबकी छेतर की दिशा दिखाएगा इसका मतलब यह ता यह न मुक्त रूप से लटकाया तो लगातार नौर्थ और साउथ दिखा रहा था देखिए मैं आपको जो दिखाया था यह लगातार नौर्थ इधर नौर्थ है इधर साउथ है मैं दूसरे तरफ ले गया तो भी यह वापस से इधर आ जाएगा इसका मतलब इस मैगनेट को कोई है जो ऐसा अलाइन करवा रहा है ऐसा संरेखित करवा रहा है और वह दूसरा मैगनेट कौन है प्रित्वी खुद एक बहुत बड़ा मैगनेट है अब प्रित्वी में मैगनेटिजम इतना बड़ा मैगनेट आया कैसे तो इस पे कई लोगे सोच सकते हैं कि के चुम्बकत को एर्थ के मैगनेटिजम को पड़ सकते हैं सुनिए है अर्थ के कोर में बहुत ज्यादा मात्रा में टेंपरेचर है जिसमें आयरन और निकिल जो है वो मोल्टेन स्टेट में द्रव के रूप में घूम रहे हैं तो जितने भी एटम है उनको भारी मात्रा में जितने भी परमाणू है, उसको भारी मात्रा में heech मिला है, उरज़ा मिला है, तो जो electron है, वो अपना atom छोड़ दिये हैं, और electron जब atom छोड़ देता है, तो atom को क्या बना देता है? आयम बना देता है, परमाणू को iron बना देता है, और iron भी आवेज है चार्ज है और इलेक्ट्रॉन भी आवेज है चार्ज है और इसी आवेज के बहने को प्रवा होने के दर को rate of flow of charge is known as electric current आवेज के प्रवा होने के दर को ही हम वद्धुद्धा रखाते हैं अब अर्थ के क्रस्ट में बहुत ज़्यादा क्या आ गये है आवेज आ गये है बहुत सारे आयन है बहुत सारे इलेक्टॉन है और यह आवेज घूम रहे हैं तो इसी के वज़ा से यही current जो क्या हो रहा है यही current जो फैलो हो रहा है जिसके चारोत तरप magnetism आ गया है cumulative providers अगया है चुम्बकी छेत्र आ गया है तो जिस प्रकार का चुम्बकी छेत्र और रहा है प्रदर्सीत कर रहा है तो एक magnet का कलपना किया गया जो ऐसे ही चुम्बकी छेत्र को दिखाए और ऐसे magnet का कलपना किया गया यह जो magnet को मैं मुख्त रूप से लटका रहा था तो जो north south को दिखा रहा था वो भॉगोलिक north south नहीं है जियोग्राफिकल north south नहीं है यह globe का north south अलग है और जो चुम्बक है वो उससे कुछ एंगल पर है तो उसका north south अलग है तो यह magnetic north या चुम्बकी North-South के तरफ ही दिखा रहा है वो इस दिशा में align हुआ है क्योंकि यह magnet इसको या magnetic field इसको align करवाया है अब देखिए इसमें एक गड़बडी है अगर मैं छड़ चुम्बक देखूं तो मैंने क्या किया है North-South के तरफ किसको चुम्बकी छेत्र को magnetic field को लेकिन मैंने पृत्वी का magnetism, Earth का magnetism magnetic field बनाया है तो मैं South से बाहर निकाला हूँ और North से अंदर ले गया हूँ यह कैसे संभव है संभव है, सुन यह क्या हुआ कि सुरवाती दोर में जब study हुआ तो जो freely suspended magnet था, चाण चुम्बक था उसने जिधर North दिखाया उसका नाम रख दिये चुम्बकी उत्तर magnetic North ठेक है, और जिधर South दिखाया उसका नाम रख दिये चुम्बकी दक्षिन या magnetic South बाद में पता चला कि जिधर उसने North दिखाया है उधर South रहना चाहिए क्योंकि North नौर्थ तो एक दूसरे को प्रतेकरशित करते हैं, रिपेल करते हैं तो अगर चुम्बक ने इस चुम्बक ने इधर North दिखाया था और इधर South दिखाया था तो इसका नाम रख दिये North इसका नाम रख दिये South जबकि North नौर्थ तो रिपेल करते हैं तो यह जिधर यह North दिखाया उधर South रहा होगा और जिधर यह South दिखाया उधर North रहा होगा मतलब यही है कि जिसका नाम है Magnetic North वो Earth के Magnet का South है और जिसका नाम है Magnetic South वो Earth के Magnet का North है Nomenclature उल्टा हो गया है कि पहले क्या बोल दिया गया इसी के हिसाब से जितने चुम्बक ने जिधर दिखाया North और जिधर दिखाया South उसका नाम North रख दिये South रख दिये बाद में पता चला कि North North को रिपेल करते हैं तो हम कैसे पढ़ते हैं जिसको हम चुम्बकी उत्तर Magnetic North काते हैं हम जो भी स्टड़ी करते हैं वो इसका नाम हम Magnetic North ही रखते हैं और इसका नाम हम Magnetic South ही पढ़ते हैं इसी नाम से जो उनका नॉमेंक्लेचर है नाम करन हुआ है उसी हिसाब से हम इसको पढ़ते हैं अब देखिए ये एक प्लेन है तल है और ये एक प्लेन है तल है इसको बोलते हैं जियोग्राफिकल मेरीडियन भागोलिक याम्योत्तर और इसको कहते हैं Magnetic Meridian या चुम्बकी याम्योत्तर और इन दोनों के बीच जो एक्क्यूट एंगल होता है ये है जियोग्राफिकल मेरीडियन या ट्रू मेरीडियन और ये है Magnetic Meridian इन ही दोनों के बीच जो न्यून कोण होता है एक्क्यूट एंगल होता है इसी को बोला जाता है दिक्पात कोण या एंगल आउफ डेक्लीनेशन तो उम्मीद करता हूँ कि प्रिथ्वी में चुम्बकत Magnetism कहां से आया ये आप समझ चुके होंगे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए ठेंक्यू